Arnav the brain guider, sir मेरी लाइफ में कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, मैं डिप्रेशन में रहा हूँ, मेरे लवर मुझे छोड़कर चली गई है। अर्नव, मैं समझ सकता हूँ कि जिस की इमोशनल जो पेन होता है जब हम किसी के साथ इन्वॉल्व होते हैं, तो ये पेन कुछ ऐसा है जो कि एज कंपेयर टू कोई पेन इसके बराबर नहीं आता, जो कि आपको बहुत कहीं ना कहीं जो है गहरी तकलीफ के अंदर ले जाता है। अगर आपका प्रेमी आपको छोड़ दे, अगर आपको जो है आप अकेले हो जाओ, ये एक अब इस एक तरह की एक ऐसी बात है, यहाँ पे दो ऑप्शंस आपके लिए खुल जाती हैं। ये दो ऑप्शंस होती हैं, या तो आप अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, या तो एक आपके जीवन में जो है अध्यात्म घटना शुरू हो जाता है, या फिर आप जो है डिप्रेशन में जाने शुरू हो जाते हो। ये दो चॉइसेस जो हैं बहुत क्लैरिटी के साथ आपके सामने आ जाती हैं। जब दुख की घटना जब आपके जीवन में घटती है, अच्छा प्रॉब्लम ये है सबसे बड़ी बात कि ज़्यादातर लोग जो हैं दुख को स्वीकार नहीं करते हैं। जैसे ही कोई दुख की घटना घटती है, उस दुख की घटना को जो है एकदम से फटाफट जो है सबसे पहले यही एक्सेप्ट नहीं करना चाहते कि मुझे चोट लग चुकी है, कि मुझे रिजेक्ट कर दिया गया फॉर एग्जाम्पल, कि मैं फेल हो गया। जब तक कि हम अपने आप को जो है उस वो जो चोट लगी है उसको पूरी तरह से स्वीकार नहीं कर लेते, तब तक जो है ट्रांसफॉर्मेशन हो जो है मार्ग शुरू नहीं होता। तो इसमें अर्नब मैं यही कहना चाहूँगा आपको, ये एक ये जो हार्ट ब्रेक की जो स्थिति है, जब ये जो आपके जीवन में घटता है, मैं तो सबसे पहले कहूँगा कि आप सौभाग्यशाली हो कि आपके जीवन में जो है एक ऐसी घटना घटी जिसको हम कहें हार्ट ब्रेक हुआ। ये एक थ्री ऑफ सॉर्ड्स की स्थिति है जो मैं समझता हूँ। और ये स्थिति के अंदर सबसे बड़ी बात यह है कि आप के पास अब लाइफ के अंदर एक ऐसी पोजीशन है जहाँ पे अपनी लाइफ में आप क्लैरिटी ला सकते हो, जहाँ पे आप अपनी लाइफ में जो है एक अब एक ज्ञान का जन्म हो सकता है, विजडम का जन्म हो सकता है आपकी लाइफ के अंदर। और मैं ये कहूँगा दुर्भाग्य है उन लोगों का जिनको जो है हार्ट ब्रेक नहीं मिला, जिनको जो है जिनके प्रेमी उनको छोड़ के नहीं गए।
तो मैं कहूँगा एक सौभाग्यशाली व्यक्ति के लिए उस आदमी का सौभाग्य है जिसको जो है, जिसका प्रेमी जो है उसको छोड़ के चला जाए। एक बात मैंने सुनी है कि एक आदमी जो है, अम, मतलब एक मंत्री जी जो है पागल खाने का जो है वो कर रहे थे, अपने जिसको हम कहें कि दौरा, दौरा कर रहे थे। तो वो पागल खाने में जाते हैं तो अलग-अलग किस्म के पागल को देखते हैं। तो एक जाते हैं, सबसे पहले एक पागल को देखते हैं, तो वो बिल्कुल जो है उसको दिखता है, देखते हैं कि उदास और बड़ा मायूस सा और बड़ा जो है दुखी सा नजर आता है। बोलते हैं इसको क्या हुआ? बोलते हैं इसका, इसको जो है प्रेमी इसको जो है छोड़ के चली गई, इसलिए दुखी हो गया। बोलते हैं अच्छा हाँ मैं समझ सकता हूँ, बहुत दुख की बात है। लेकिन वो दुख में जो है कविताएं लिखना शुरू कर दिया उसने। दुख में जो है वो और ज़्यादा क्रिएटिव हो गया। तो जेलर ने उस, उनको ये भी बताया कि बहुत जल्दी हम इसको छोड़ भी देंगे। तो जी, तो जो दौरा करने आए थे मंत्री जी, उन्होंने कहा बहुत बढ़िया। तो फिर अगले थोड़ा आगे बढ़े तो एक बंदर की तरह जो है एक आदमी उछल रहा था, अपना सर मार रहा था, अपने, अपने जो है बाल जो है खींच रहा था। बोलते हैं तो फिर मंत्री जी ने कहा इसको क्या हुआ, ये तो बहुत दुखी लग रहा है, इसके साथ तो बहुत बड़ा सदमा हुआ है। तो जेलर ने बताया कि असल में सत्य की बात यह है कि जो आपने जो पहले जो पागल को देखा था, जिसको जो है जिसकी प्रेमिका छोड़ के चली गई थी, वो प्रेमिका इसको मिल गई थी, जिसके कारण जो है अब उसकी ये हालत हो गई है। तो प्रेमिका मिले या ना मिले कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको तब भी जो है हार्ट ब्रेक होना ही होना है। और मैं ये समझूंगा, मैं ये कहूंगा कि अच्छा ये हो कि आपका प्रेमी जो है आपको छोड़ के जाए, ताकि आप अल्टीमेटली फिर अपने आप को प्रेम कर सको। तो अर्नब एक अपॉर्चुनिटी है अब अपने एक अंडरस्टैंडिंग अपने अंदर क्रिएट करने की, अपनी एक नई लाइफ शुरू करने की, और अपने आप को जो है इस अंडरस्टैंडिंग के साथ लाइफ के अंदर आगे बढ़ाने की, और ये भी समझने की ये एक मौका है अपने आप को प्रेम करने का। क्योंकि अगर तुमने अपने आप को प्रेम नहीं किया तो कोई जिसको मर्जी प्रेम कर लो, कोई तुम्हें प्रेम नहीं करेगा। जो पहली शर्त है वो यही है कि अगर तुमने अपने आप को प्रेम करा है, तुम देखोगे हर कोई तुम्हें प्रेम करना चाहता है। लेकिन अगर तुमने अपने आप को प्रेम नहीं किया, तुम किसी और का प्रेम मांग रहे हो, कभी नहीं मिलेगा। तो एक ही शर्त है, अगर प्रेम अगर तुम्हें किसी का चाहिए ना, तो सबसे पहले अपने आप को प्रेम कर लेना।